दोस्तों, आज के रिव्यू में बात करेंगे राजदूत बाइक का comeback Indian two wheeler market में। ऑलरेडी इंडियन मार्केट में काफ़ी कंपनीज कमबैक कर रही हैं, क्योंकि 80s and 90s के टाइम पे बाइक की सेल उतनी ज़्यादा नहीं थी जितनी कि आज की डेट में है। यही रीज़न है काफ़ी कंपनी अपनी वापसी कर रही हैं अपने new bikes के साथ, जिसमें से बहुत ही जल्द अब राजदूत भी अपनी 175 सीसी इंजन में न्यू बाइक को लॉन्च करेगा इंडिया में। राजदूत के बाइक सबसे सॉलिड बाइक थे अपने टाइम पे, क्योंकि इनमें आपको बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलती थी एंड इंजन भी काफ़ी रिफाइंड था, जिसको देखते हुए अब बहुत ही जल्द राजदूत अपनी न्यू बाइक को लॉन्च करेगा इंडिया में। राजदूत 175 का लॉन्च आपको कब तक देखने को मिलेगा, प्राइस कितना रखा जाएगा एंड इसमें आपको क्या कुछ फीचर्स मिलने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के रिव्यू को एंड बात करते हैं ऑल न्यू राजदूत 175 के लॉन्च के बारे में। राजदूत 175 का डिजाइन रेट्रो होगा, जिसमें आपको एडवांस टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी। फ्रंट में स्लीक राउंड हेडलाइट होगी, सिटिंग पोजीशन काफी कंफर्टेबल होगा, फ्यूल टैंक काफी ब्रॉड होगा लेटेस्ट ग्राफिक के साथ। साइड पैनल में 175 का लोगो होगा, व्हील्स में अलॉय व्हील मिलेंगे स्पोक रिम के साथ। व्हील का साइज होगा 18 इंचेस का, दोनों व्हील में डिस्क ब्रेक मिलेगी। सस्पेंशन फ्रंट में होगा telescopic fork front suspension fork gaiters के साथ एंड एयर सस्पेंशन मिलेगा dual shock suspension. Mechanical part इसमें आपको ब्लैक फिनिश में देखने को मिलेंगे, जैसे engine, exhaust and mirror. Tyre का साइज इसमें ब्रॉड मिलेगा। सो अब बात कर लेते हैं ऑल न्यू राजदूत 175 के इंजन एंड स्पेसिफिकेशन के बारे। इंजन इस बाइक में मिलेगा 175 सीसी air cooled four stroke four valve engine, जिसमें आपको पावर मिलेगी 23 पीएस की maximum power. Number of gear होंगे 5 स्पीड ट्रांसमिशन के साथ एंड इस बाइक में आपको फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिलेगी 13 लीटर की। सीट हाइट इस बाइक की लो रखी जाएगी। ओवरऑल माइलेज ये बाइक जनरेट करेगा 50 की। राजदूत 175 की अगर हम फीचर्स की बात करेंगे तो इसमें आपको फीचर्स मिलेंगे round LED headlight, single channel ABS, slipper and six clutch and इसमें आपको एनालॉग डिजिटल मीटर कंसोल भी ऑफर किया जाएगा। सो अगर हम प्राइसिंग की बात करेंगे तो राजदूत 175 का प्राइस होगा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। राजदूत अपने बाइक का प्राइस काफी अफोर्डेबल रखेगा, क्योंकि राजदूत अपनी एंट्री करने जा रहा है, जिसके साथ इस बाइक का प्राइस काफी कॉम्पिटेटिव रहेगा और बाइक्स के कंपैरिजन में। एंड लॉन्च होगा इस बाइक का एक्सपेक्टेड इस ईयर में। अभी लॉन्च डेट अनाउंस नहीं हुई राजदूत 175 की, लेकिन इस बाइक का लॉन्च कंफर्म है इस साल में। राजदूत 175 टक्कर देगा रॉयल एनफील्ड, जावा एंड यजदी के बाइक को। सो आप में से कौन-कौन राजदूत 175 को प्रेफर करेगा बाय करना और बाइक्स के कंपैरिजन में। सो होप करता हूं आज की वीडियो आपको काफी इंफॉर्मेटिव लगी होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो एंड आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो। चलिए मिलते हैं अगले रिव्यू में।